है गाईज इसलाम वालेकुम रख्मतुल्लाही वबरकातु हूँ मैं हूँ आपका मेजबान आपका होस्ट अश्रफ दारीमशा और मैं हूँ अक्कलकुवा के एक बहुत बड़े एदारा में जिसका नाम है जामिया इसलामिया इशाद लूलूम अक्कलकुवा यह है जोह बड़ीद है तदला जूम करके देखा दो है हूँ और इस तरफ है डारुल पुरान जिसमें हिबस कि रत जिसमें स्टार्टिंक से नाजरा हिबस इस त्वियरत और तो और ये बोईस होस्टल है और इबर राइट साइड में ये जामिया हेल्थ सेंटर है और इसके क कुछ रूल्स है जामिया फिटने सेंटर दस नंबर में इनके कुछ रूल्स लिखे हुए इंजिनिंग इंसिटूट है और फार्मिंसी इंस्टूट है यह सारी चीजे हैं इसमें आपको में दिखाऊंगा तो आप वीडियो में कंटीनू बने रहें आपको पूरा विजिट क टाइमिंग चाल हुए तो इसको महमान खाने के तोर पर यूज किया जाता है हम लोग फिलहाल इसी में ठहरे हुए हैं और यह बहुत ही अच्छे तरीके से बना हुआ है और यह एक डिपार्टमेंट है मतलब आप यह समझने कि यह बीच में एक रोड है तो रोड के उस लामिक पढ़ाई होती है तो यह इसकी लंबा ही चोड़ाई आप अन्दाजा लगा लें यह देखें मैं आपको गुमा के दिखा रहा हूँ और वो रहा में गेट लास्ट में आटो वारी उसके पीछे तक इस तरफ यहां से स्टार्ट में कर रहा हूँ यह जामिया कॉलेज ओफ एजूकेशन है यहाँ पर कॉलेज की पढ़ाई की जाती है यह पहला गेट है यह जामिया पॉलेटिकनिक सेंटर है कलकुआ का वह पहला गेट जो मैंने आपको दिखा दिया कॉलेज का है वहाँ पर वो कॉलेज का एंड है और यह यहां से यह building यह पूरी polytechnic की है यह देखें यहां तक अभी admission चालू है college अभी खुला नहीं है इसलिए आपको खाली दिख रहा है यह institute of engineering and management studies इसमें होती है यह तीसरा गेट है उस side से साइड से count करते हुए मैं आप सबको दिखाते आ रहा हूँ यह जामिया institute of engineering and management studies इसलिए अभी फिलाल admission का timing है अभी कुछ दो-चार दिन और admission चलेंगे इसलिए अब बच्चे नहीं देखें और आप चलते हैं चौथे gate की तरफ सामने mountain area है बहुत अच्छा व्यू है यह देख है वहां से लेके और यहां तक यह पूरी pharmacy की इसमें पढ़ाई होती है देखें आप अभी फिलाल open नहीं है क्योंकि admission अभी शालू है और आब फाइनली पांच वे गेट पर में आ गया हूं ये टोटल होस्टल है वाईस होस्टल है और यह यहां से लेके यहां तक है वहां तक वाहं से यहां थे कि बॉस्टल थे खूट सूरत तरीके से बनाया गया है और कितना अच्छा है जो बच्चे यहां पूरी तरीके से अच्छे से मन लगा के पढ़ भी सकते हैं गार्डिनिंग की गई है अच्छे से आप बैठ के शाम को असर के बाद फ़ड़ा सा नेचर का ग्यू ले सकते हैं आप आराम से